बहुत सारे लोगों का टेलीफून आया कि बुद्ध और मुसल्मान के उपर आप एक वीडियो बनाया जानकरी थे मैं इसे बचना चाह रहा था क्योंकि ये सबी लोग जानते हैं कि सब्जक्ट कैसा है मगर फिर भी जब ज़्यादा ही अर्ज किया गया ज़्यादा ही आया तो मुझे इस जानकरी में बनाना पड़ा बुद्ध के समय में मुसल्मान शब्द ही नहीं था बिसकली बुद्ध का जो साहित है या बुद्ध जो थे वो 2660 साल पुराने थे बुद्ध का अगर हम पुरा साहित तर उठाते हैं तो उसमें सिंगल भी उर्दू का या अर्भी का शब्द नहीं है नहीं उसमें मुसल्मान का जिक्र है नहीं उसमें इसलाम का जिक्र है नहीं उसमें इसा का जिक्र है नहीं उसमें क्रिष्टन हिंडी का जिक्र है क्योंकि ये भी लगवग 2000 साल पहले आये हैं, ना ही उसमें सिखिखिज्म का है, ना ही उसमें किसी और मजभग का है, हाँ जैनिज्म का जिक्र जरूर है क्योंकि महाविर जैन उनसे पहले थे, इसलिए इंगलिस का और उर्दू का कोई भी सब्द उसके अंदर नहीं है, इसक नहीं आता है, इसमें छत्रिय शब्द भी नहीं है, इसके अंदर वैश्य शब्द भी नहीं है, इसके अंदर जो वमन है, यानि जिसको ब्रहमन है, वो सब्द वमन करके है और समन करके है, यह जो सब्द बने है, यह वन से बने है, वन का मतलब रंग होता है पाली के अंदर और अवन का मतलब होता है जिसमें रंग ना हो यानि दो लोग का भेद है इसमें वन और अवन वन वो लोग है जिनमें रंग है जो भारत के लोग है और अवन का मतलब है जिनमें रंग नहीं है जिनकी रंग सफेद है, जिनकी खाल सफेद है जिनकी इसकिन सफेद है उनको अवन्ड का है इसी वन्ड को बाद में सुवन्ड भी का है सुवन्ड का मतलब है जिसका रंग गहुँ जैसा है जिसका रंग जो सूरज का साम का समय होता है सुनहरा जैसा वैसा रंग है उसको सुवन्ड बोला है या काले भी बोल सकते हैं, सामला भी बोल सकते हैं, ग्यहुँचे सावी और अवन्ड का मतलब है, जिसका रंग सफेद है, जिसमें कोई रंग नहीं है, वो बाहर के लोग है जो बाहर से भारत में आये, उनको अवन्ड है इसी को वहाँ समन और वमन कहा गया है समन का मतलब है से वन माने से रंग वाले यानि रंग के सहित वाले जिनका रंग है और वमन का मतलब है जिनका रंग नहीं है जो बिना रंग वाले लोग है यहाँ पूरी पाली संस्कति में सिर्फ समन और वमन का जिक्र है बहार से आएवे लोगों का और भारत के काले लोगों का इसलिए मुसल्मान और बुद्ध का जो तालमेल है वो बड़ा अजीव है क्योंकि भारत के लोग इरान से लेके बर्मा तक सारे के सारे ही बुद्ध की फिलोसफी में बुद्ध के समय के बाद से जाने जाते हैं और बुद्ध के समय से पहले उनका कोई भी धरम या मजभ किसी डिकलेरशन में नहीं आता किसी साहित्ते में कहीं इंगिती रही है, कहीं ऐसा है, खास वर से पाली साहित्ते में उनको सिफ समन और वर्मन करके बोला गया है, तो इसलिए वहाँ कोई सब्ध ऐसा मिलता नहीं है, बाद में जैसे जैसे लोग भारत में आते गए, वैसे वैसे ये सब्ध बनते चले गए, और बात के साहित्ते में जोटते चलेगे ये बिल्कुल किलियर है भारत में जो मुसल्मान हैं वो अधिकतर भारत के लोग है भारत में जो इसाई हैं वो अधिकतर भारत के लोग है भारत में जो सिख हैं वो अधिकतर भारत के लोग है भारत में जो conversion हुआ है या जो कहीं से कोई धर्म आया है या religion आया है तो भारत के लोगों ने उसको adopt किया है adopt करने से वो भारत के लोग उसमें चले गए अगर आप बात करेंगे 1400 साल पुरानी तो आपको दुनिया में इसलाम मिलेगा मगर 1400 साल पहले से अगर आप जाएंगे तो 1400 साल लेके और 2000 की बीच में आपको Christian मिलेंगे और अगर उससे पहले जाएंगे तो भारत में आपको सारे के सारे बुद्धिष्ट मिलेंगे या बुद्ध की philosophy चलने वाले या जैन की philosophy पे चलने वाले लोग मिलेंगे ये हैं और अगर बुद्ध और जैन से भी पहले जाएंगे तो उस समय के कोई नाम नहीं है क्योंकि उस समय से इत्यास आरम नहीं होता इत्यास जो आरम होता है वो बुद्ध और जैन के बाद से आरम होता है जो की परमानिक है और जिसके सबुत सारे मिलते हैं इसलिए भारत के अधिकतर मुसलमान जो भी हैं उनको कह सकते हैं कि वो मुसलमान converted है बने हैं जो लोग इरान से या जो लोग सवधी अरब से आये हैं वो लोग भारत में रहते हैं वो थोड़े से लोग हैं जो अलग हैं इनकी पैचान अलग हो जाती है बाकी सबका भेस भूसा, रंग, खाना पीना या उनका जितना भी जीवन है, कल्चर है वो यहां के और बाकी लोगों से मैच करता है, मिलता है इसलिए बुद्ध के अंदर, कुँगी बुद्ध का खुद का कोई धरम है नहीं बुद्ध का कोई रिजन है नहीं, बुद्ध का कोई भी दुनिया के अंदर रिजन नहीं है वो सिर्फ एक पद्धती के नाम से जाना जाता है, और उन लोगों को धमिक बोलते है और वहां गॉड भी नहीं है, बाकी जगे सारा गॉड इस्तमाल होता है इसाईयों के पास भी गॉड है, जो मुस्लिम हैं उनके पास भी गॉड है, जो यहुदी हैं उनके पास भी गॉड है मगर जो बुद्ध लोग हैं उनके पास कोई गॉड नहीं है, उनके पास सिर्फ हुमन है और हुमनिटी है, मानव है, मनुस्ता है इसलिए सारे लोग क्योंकि बुद्धिष लोग कभी दावा नहीं करते मगर अगर वो दावा करें तो इरान से लेके बरमा तक सारे लोग बुद्ध की फिलोस्पी को पहले से मानने वाले लोग रहे हैं मानता को मानने वाले लोग रहे हैं जब ये कल्चर यहां से लुप्त हो गया, या लुप्त कर दिया गया, या खतम कर दिया गया, उनों लोगों ने, जिनको इससे नुक्सान होता था, तो लोगों को जो पद्धती मिली, जो जानकारी मिली, जो रिलिजन मिला, वो लोगों ने अडॉप्ट कर लिया, जिसमें भ भारत में बुद्ध का और जैन का उद्गम हुआ है इसलिए दुनिया के सारे बुद्धिष्ट जितने भी हैं वो यहां के उद्गम से चलते हैं भारत में रहने वाले जो आज की डेट में टेडिशनल या जो लोग जान चुके हैं कि धम यही का है और वो धमिक लोग हैं मांग रहे हैं बुद्धिष्ट लोग कभी सार्टिफिक्ट नहीं मांगते धन्यवाद